सलाम मेरे अजीज पंखो। लास्ट टाइम जब मैंने school कैंटीन के माहौल पर और school के जेल वाले माहौल पर मैंने वीडियो बनाई थी ना, तो तुम में से बहुत सारे लोगों ने उससे रिलेट किया था। मैंने सोचा क्यों ना एक बार फिर से पास्ट में चलते हैं। बचपन में school आने जाने में ना school bus का पार्ट उतना ही बड़ा था जितना पाकिस्तान को पचास साल पीछे धकेलने में करप्ट पॉलिटिशियंस का है, मतलब कि ह्यूज। पिक एंड ड्रॉप अगर तो तुम्हें तुम्हारे पेरेंट्स देते थे ठंडी बर्फ गाड़ी में, तो इसका मतलब ये है कि या तो तुम इंतहाई अमीर हो या फिर तुम्हारे पेरेंट्स को तुम्हारे bus driver पर भरोसा नहीं है। भाई एक तो होती है ना कोई रैंडम लोकल गाड़ी जो बच्चों को school में पिक एंड ड्रॉप देती है, और एक होती है प्रॉपर वड्डी बस जिसमें पूरा खानदान रह सकता है। सुबह साढ़े सात बजे लगने वाले school के लिए तुम्हें छह बजे ही बस में बैठना पड़ता था, क्योंकि बस में कोई डेढ़ सौ बच्चे होते थे जिनको ड्राइवर ने तुम्हारे बात पे करना होता था, और फॉर सम रीजन वो सबसे पहले मुझे ही पिक किया करता था। उसके बाद छोटे मोटे बड़े लंबे हर साइज का हर एज का बच्चा उसने गाड़ी में घुसाना होता था। सुबह का वक्त यूजुअली किसी का भी बोलने का दिल नहीं करता, बस में खामोशी ही होती है, लेकिन एक ऐसा बच्चा जरूर होता था बस में जिसकी जुबान अंदर ही नहीं रहती थी। वो मुसलसल हर गुजरने वाली बिल्डिंग पर, गाड़ी पर, आज होने वाले टेस्ट पर, सुबह खाए जाने वाले नाश्ते पर, पेट में महसूस होती गैस पर, उसको हर चीज पर शाहिद मसूद बन के तबसरा करना होता था। लेकिन मसला school जाने का नहीं होता था, मसला होता था school से वापसी पर। school से अगर बीस बच्चे बस में जाते हैं तो उनमें से छुट्टी टाइम उन्नीस बच्चे गाड़ी में आके बैठ जाते हैं, लेकिन एक बच्चा ऐसा जरूर होता है दस पंद्रह मिनट तक school से बाहर ही नहीं आता। अपने दोस्तों के साथ मुतमईन बेगैरतों की तरह कोई ना कोई गुल खिला रहा होता है। पचासवीं अनाउंसमेंट के बाद इलाही बाहर तशरीफ लाते हैं और इन पंद्रह मिनटों में अंदर बैठे उन्नीस बच्चे मीडियम रेयर कुक हो चुके होते हैं, क्योंकि बस डायरेक्ट धूप के नीचे खड़ी होती है और बस का एसी तो अंकल ने कभी चलाना ही नहीं होता था, क्योंकि वो यहाँ तो हमेशा खराब होता था, यहाँ फिर उन्हें बच्चों की परवाह नहीं होती थी। तो फिर जब गाड़ी चलती थी ना तो उसके शीशे खोलते ही हवा को अल्लाह की नेमत जान के खुली बाहों से रिसीव किया जाता था। अब खिड़की वाली साइड पर बैठने वाली लड़ाई और जंगों की भी एक अलग से हिस्ट्री होती थी। अब क्योंकि मेरी बस में सिर्फ लड़कियां होती थी तो जो एज में सबसे बड़ी होती थी ना या सबसे सीनियर होती थी वो खिड़की वाली साइड पे हमेशा बैठा करती थी, क्योंकि वो हमारी बाजी हैं और हमें उनकी इज्जत करनी चाहिए। और अगर बस में कोई टीचर भी जाती थी तो उनको भी खिड़की वाली साइड ऑटोमेटिकली दे दी जाती थी, क्योंकि भाई अब टीचर से कौन मुंह मारी करे। school में हमारा नंबरों का हक मारती हैं और बस में हमारी सीट का हक मारती हैं। अब अगर बस में टीचर हो ना तो एक अजीब सा बोझ महसूस होता है, यूं लगता है कि जैसे हमारी बस में टीचर नहीं है, मौत का फरिश्ता बैठा हुआ है। आज कोई मुंह से बात निकल गई तो कल सुबह मेरे सर पे आके हाजिर हो जाएंगी। तो बंदा अपने फ्रेंड्स के दरमियान भी ना अनकंफर्टेबल सा ही रहता है। बस में school से वापसी वाला टाइम सुबह वाले टाइम से काफी अलग होता है। बस के अंदर का माहौल मच्छी मार्केट जैसा हो जाता है, सिर्फ इसलिए नहीं है क्योंकि वहाँ पे शोर बहुत ज्यादा होता है, बल्कि इसलिए भी कि पूरे दिन के भागने के बाद पसीने से भरे हुए बच्चे अपनी बदबुएं किसी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस की तरह बस में फैला रहे होते हैं और तुम्हारे कंसेंट के बगैर तुम्हारी नाक में वो खुशबुएं घुस के तुम्हारे दिमाग में असर करने लगती हैं। लेकिन शोर और गटर की स्मेल तुम्हें परेशान नहीं करती अगर तो बस में हर बच्चा तुम्हारा दोस्त है, क्योंकि बातों बातों में टाइम गुजर जाता है और तुम घर पहुंच जाते हो। बाज़ दफा तो ये भी होता है कि बस वाले अंकल पैसों के चक्कर में बस में जरूरत से ज्यादा बच्चे भर लिए होते हैं और वो बच्चों को बस में फिट करने के लिए एक दूसरे की गोद में बिठा दिया करते थे एंड I hated that. मुझे याद है मेरे school टाइम पर जब मैं एक प्राइवेट गाड़ी में school जाती थी, गाड़ी में टोटल फंस फंस के पांच बच्चों की जगह होती थी और वो अंकल दस बच्चे बिठाया करते थे। कैसे? एक दूसरे की गोद में। मैं भाई school टाइम पर टूथपिक से भी ज्यादा सुखी हुआ करती थी। मेरा अपना वेट पैंतीस किलो था, लेकिन मेरी गोद में बिठाई जाने वाली बच्ची क्योंकि मुझसे उम्र में चार साल छोटी थी तो उसको मेरी गोद में बिठा दिया जाता था। बेशक उसका वेट कम से कम पैंतालीस किलो था, लेकिन हू केयर्स। लेकिन अगर कंप्लेन करोगे तो अंकल ने कहना है कि बेटा अगर इतना बुरा लगता है तो कल हिसाब क्लियर करना और कोई और गाड़ी वाला ढूंढ लो। अब मेरी ये मजबूरी थी कि अंकल इंतहाई शरीफ उन्नफ्स आदमी थे। एक तो उनकी अपनी बेटी गाड़ी में होती थी और ऊपर से ना सफेद लंबी दाढ़ी वाले आदमी थे जो गाड़ी में कुरान की तिलावत लगाए रखते थे। इनके शरीफ होने की ना कदर मुझे तब हुई जब मुझे किसी और bus driver के साथ school आना जाना पड़ा और मुझ पर जल्द इंकशाफ हो गया कि बंदा इंतहाई ठरकी आदमी है। छोटे बच्चों को जब उनके घरों से पिक करने जाता था तो पहले तो वो अपनी गाड़ी में बैठ के अपने बालों में कंघी करता था, जेल लगाता था और अच्छे से बाल सेट करता था, परफ्यूम लगाता था, मुंह पे मॉइस्चराइजर लगाता था। पहले दिन तो मुझे समझ नहीं आया कि हो क्या रहा है, लेकिन फिर मुझे आखिर में पता चला कि जिन छोटे बच्चों को वो पिक करने जाता है उनके साथ उनकी माएँ भी खड़ी हुई होती थी ताकि वो अपने बच्चों को तसल्ली से बस में बिठा सके और ये उन माओ को इम्प्रेस करने के लिए तैयारियां किया करता था। बस में मौजूद नाइन्थ टेंथ फर्स्ट ईयर की लड़कियां भी होती थी जिनको वो बहाने बहाने से हाथ लगाया करता था, जिससे मुझे गुस्सा तो बहुत ज्यादा आता था पर डर भी लगता था। एक दिन वो किसी लड़की को पिक करने गया तो वो दो मिनट लेट हो गई। जब वो गाड़ी में बैठने लगी तो उसको कंधे को हाथ लगा के कहते हैं कि तुम क्या लेट करवा देती हो डेली। उस लड़की ने कहा कि अंकल आइंदा आपने मुझे हाथ भी लगाया ना तो मैंने वो हाल करना है कि आप याद रखेंगे। भाई मैं उस लड़की को नहीं जानती, वो दूसरे school की थी। मैंने उसकी शक्ल नहीं देखी क्योंकि वो नकाब करती थी, मुझे उसका नाम नहीं पता था, पर यकीन करो मैं आज तक उसकी फैन हूँ। उस दिन मेरे दिल में उसके लिए इज्जत बहुत ज्यादा पैदा हो गई थी कि वाह यार क्या शेरनी है, पर उस बेगैरत को कौन रोक सकता था। बस में उसके अलावा भी काफी सारी लड़कियां होती थी जिनको वो टच करता रहता था, कभी हाथ पर, कभी कंधे पे, कभी गाल पर, और मुझे उससे शदीद उलझन होती थी। एक दिन इस लोटे के मुंह वाले ने किसी दुकान से पेप्सी का टिन खरीदा और बस के बाहर खिड़की से एक बच्ची को ऑफर की कि पी लो। उसने मना कर दिया कि नहीं मैंने नहीं पीनी। उसने इंसिस्ट किया, उसने मना किया। उसने पेप्सी का कैन उसकी गाल पे लगाया और कहता है कि पी लो कुछ नहीं होता। उस दिन मेरी बस हो गई थी, वो मेरा आखिरी दिन था उस बस में। तब मुझे रियलाइज हुआ कि भाई शरीफ आदमी कितना कीमती होता है। और मैं सोचती हूँ कि यार पेरेंट्स को बिल्कुल भी अपने बच्चों को बस और वैन वालों के हवाले नहीं करना चाहिए, चाहे वो आदमी कितना शरीफ ही क्यों ना दिखे, खुद ही पिक एंड ड्रॉप तो चाहे टैक्सी पे आना जाना पड़े। अब ये वो टाइम है नहीं कि आप अपने बच्चों को अननोन ड्राइवर्स के हवाले कर दो जहाँ पे हर कोई फ्रस्ट्रेटेड बैठा हुआ है और डेस्पिरेशन का हाल ही मत पूछो कहाँ तक पहुंची हुई है। खैर तुम लोग बताओ अपना school bus का क्या एक्सपीरियंस था, क्या तुम्हारा ड्राइवर भी ठरकी था, क्या उसकी नजरों में डेलों की जगह तुम्हें बहते हुए गटर नजर आते थे? मुझे ना नीचे कमेंट्स में लिखो और अपनी स्टोरियां शेयर करो। और आज के लिए बस इतना ही था। मेरा लास्ट वीडियो ये यहाँ देखो, सब्सक्राइब यहाँ करो, मैं दूसरा चैनल Gol Roti उसको भी सब्सक्राइब करो। अगली वीडियो कौन सी होनी चाहिए मुझे भी बताओ, और मैं मिलती हूँ तुमसे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।